पृष्ठ संख्या 128 पाठ संख्या 9 डायरी लिखने की कला। इस पाठ में क्या है डायरी? इतिहास के आईने में डायरी। डायरी लेखन और हम। डायरी लेखन और स्मृतियाँ। कुछ विचार बिंदु। किताब के दो आवरण पृष्ठों के बीच जो लेखक डालता है, वो लोक की संपदा है। जो कुछ वो खुद नहीं डालता, निजी संपदा वो है। गेल हैमिल्टन, अमरीकी पत्रकार। मोटे गत्ते की जिल्द वाली उस नोटबुक से आप सभी परिचित होंगे, जिसके पन्नों पर साल के तीन सौ पैंसठ दिनों की तिथियाँ क्रम से सजी होती हैं और हर तिथि के साथ एक या आधे पृष्ठ की खाली जगह छोड़ी जाती है। ये खाली जगह उस तिथि विशेष के साथ संबद्ध सूचनाओं या निजी बातों को दर्ज करने के लिए होती है। मसलन, आने वाले किसी खास दिन के लिए तयशुदा दायित्व और कार्य योजनाएँ उसमें लिखकर छोड़ी जा सकती हैं, ताकि डायरी उस तिथि के आने पर हमें हमारे संकल्प की याद दिला दे। इसी तरह हमने कभी कोई ऐसा काम किया या किसी ऐसे अनुभव से गुजरे जिसे हम याद रखना चाहते हैं तो उसे डायरी में उस तिथि विशेष के पन्ने पर दर्ज किया जा सकता है। ऐसा करके हम अपने काम या अनुभव को लिखित शब्दों के सुरक्षित ठिकाने पर पहुँचा देते हैं और सुनिश्चित करते हैं कि वो विस्मृति का शिकार न हो। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतीस। सामान्यतः डायरी लेखन की जब चर्चा होती है तो उसका आशय डायरी के इसी दूसरे उपयोग से होता है। दिन भर आप जिन घटनाओं, गतिविधियों और विचारों से गुजरते रहे, उन्हें डायरी के पृष्ठों पर शब्दबद्ध करना ही डायरी लेखन है। ये लेखन मूलतः आपके अपने उपयोग एवं उपभोग के लिए होता है। हालाँकि ये भी सच है कि पिछले कुछ दशकों में ऐसा लेखन एक विधा के रूप में पाठक समाज के बीच खासा लोकप्रिय हो चला है। पिछली सदी की सर्वाधिक पढ़ी गई पुस्तकों में से एक है एनी फ्रैंक नामक एक किशोरी की पुस्तकाकार छपी हुई डायरी, जो उसने 1942-44 के दरमियान नाजी अत्याचार के बीच एम्स्टर्डम में छुपकर रहते हुए लिखी थी। ये डायरी जब प्रकाशित हुई तो उसे एक ऐतिहासिक दस्तावेज के साथ-साथ एक साहित्यिक कृति के रूप में भी महत्वपूर्ण माना गया। ये तो महज एक उदाहरण है। इस तरह चर्चा में आने वाली कई समान धर्माकृतियाँ रही हैं। हिंदी में भी पिछले कुछ दशकों में कई बड़े रचनाकारों की डायरियाँ, जैसे मोहन राकेश की डायरी, रमेश चंद्र शाह की डायरी आदि भी किताब की शक्ल में छप चुकी हैं, जिन्हें उनकी निजी जिंदगी तथा उनके दौर में झांकने के एक नायाब निमंत्रण के तौर पर बड़े चाव से पढ़ा गया है।
यात्रा वृतांत तो काफ़ी पहले से डायरी के रूप में लिखे जाते रहे हैं। रामवृक्ष बेनीपुरी की पैरों में पंख बांधकर, राहुल सांकृत्यायन की रूस में 25 मास, सेठ गोविंद दास की सुदूर दक्षिण पूर्व, कर्नल सज्जन सिंह की लद्दाख यात्रा की डायरी, डॉक्टर रघुवंश की हरी घाटी इत्यादि पुस्तकें यात्रा डायरी ही हैं। 19वीं सदी के पाँचवें दशक में हिंदी के महान कवि और विचारक गजानन माधव मुक्तिबोध ने एक साहित्यिक की डायरी लिखकर साहित्यिक समस्याओं से संबंधित अपनी उधेड़ बुन को उपयोगी पाठ बनाने का एक अद्भुत प्रयोग किया था। समकालीन पत्र पत्रिकाओं में भी रचनाकारों की डायरी के अंश छपते रहे हैं, जिनमें पाठकों को अक्सर उधेड़ बुन की शैली में प्रकट होने वाले कुछ उत्तेजक विचार बिंदु, किसी यात्रा का वृतांत या फिर साहित्य जगत की चटपटी खबरें पढ़ने को मिल जाती हैं। लेकिन इन सब बातों का मतलब ये नहीं कि डायरी सचमुच कहानी, उपन्यास, कविता या नाटक की तरह पाठकों के लिए लिखी जाने वाली कुछ खास तरह की रचनाओं का विधागत नाम है। डायरी उस अर्थ में साहित्यिक विधा नहीं है, भले ही वो किसी और साहित्यिक विधा की कृति को अपना रूप उधार दे दे। मसलन निबंध, कहानी या उपन्यास डायरी की शक्ल में लिखे जा सकते हैं, लेकिन वहाँ डायरी का सिर्फ रूप होगा, अंतर्वस्तु के लिहाज से उसे डायरी नहीं कहा जा सकता। तो फिर डायरी सचमुच में क्या है? हम कह सकते हैं कि वो नितांत निजी स्तर पर घटित घटनाओं और तत्संबंधी बौद्धिक भावनात्मक प्रतिक्रियाओं का लेखा जोखा है। इन्हें हम किसी और के लिए नहीं, स्वयं अपने लिए शब्दबद्ध करते हैं। ऐसा अवश्य हो सकता है कि किसी समय उनकी सामाजिक सांस्कृतिक उपयोगिता का कोई पहलू हमारे ऊपर उन्हें सार्वजनिक कर देने का दबाव बनाए। पृष्ठ संख्या 130। एनी फ्रैंक 1929 से 1945 जर्मनी में पैदा हुई एक यहूदी लड़की थी। जर्मनी में जब नाजियों की सत्ता कायम हुई और यहूदियों पर अत्याचार शुरू हुए तो वो परिवार समेत एम्स्टर्डम चली गई। फिर नीदरलैंड्स पर भी नाजियों का कब्जा हुआ और यहूदियों पर अत्याचार का दौर वहाँ भी शुरू हो गया। ऐसी स्थिति में जुलाई 1942 में उसका परिवार एक दफ्तर के गुप्त कमरे में छुपकर रहने लगा, जहाँ दो साल बिताने के बाद वे नाजियों की पकड़ में आ गए और उन्हें यातना कैंप में पहुँचा दिया गया। यहाँ फरवरी या मार्च 1945 में एनी की मृत्यु हो गई। यही नहीं, उसके पिता को छोड़कर परिवार का कोई प्राणी जीवित नहीं बचा।
द्वितीय महायुद्ध समाप्त होने पर उसके पिता वापस एम्स्टर्डम पहुँचे। वहाँ उन्होंने एनी की डायरी की तलाश की और संयोग से सफल रहे। ये डायरी एनी को उसके तेरहवें जन्मदिन पर मिली थी और जून 1942 से अगस्त 1944 तक वो उसमें अपनी खास खास बातें और नाजी आतंक के अनुभवों को लिखती रही थी। उसके पिता ने महसूस किया कि एनी की डायरी इतिहास के उस भयावह दौर का एक अप्रतिम दस्तावेज है। उन्होंने उसे प्रकाशित करवाने की दौड़ धूप शुरू की। 1947 में मूलतः डच में लिखी गई ये डायरी अंग्रेजी में the diary of a young girl के नाम से प्रकाशित हुई। ये बीसवीं सदी की सर्वाधिक पढ़ी गई पुस्तकों में से है। कई जगह इसे पाठ्यक्रम में भी रखा गया है। इलिया एहरनबुर्ग ने एक वाक्य में इस पुस्तक की सबसे बड़ी विशेषता को रेखांकित किया है। ये साठ लाख लोगों की तरफ से बोलने वाली एक आवाज़ है, एक ऐसी आवाज़ जो किसी संत या कवि की नहीं बल्कि एक साधारण लड़की की है। पृष्ठ संख्या 131। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो सार्वजनिक किए जाने के लिए ही लिखी जाती है। शुद्ध लेखन के स्तर पर देखें तो वो अपना ही अंतरंग साक्षात्कार है, अपने ही साथ स्थापित होने वाला संवाद है, एक ऐसा साक्षात्कार और संवाद जिसमें हम सभी तरह की वर्जनाओं से मुक्त होते हैं। जिन बातों को हम दुनिया में किसी और व्यक्ति के सामने नहीं कह सकते, उन्हें भी डायरी के पन्नों पर शब्दबद्ध करके खुद को सुना डालते हैं। ऐसा करके हम पहले खुद को बेहतर तरीके से समझ पाते हैं, दूसरे अपने अंदर अनजाने इकट्ठा होते भार से मुक्त होते हैं और विस्मृति के अंधेरे में खोते अपने ही व्यक्तित्व के पहलुओं को इस तरह रिकॉर्ड कर लेते हैं कि उन्हें पलटकर कभी भी छुआ जा सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि डायरी सिर्फ ऐसे ही निजी सत्यों को शब्द देने का जरिया हो जिनकी किसी और रूप में अभिव्यक्ति वर्जित है। वो एक तरह का व्यक्तिगत दस्तावेज भी है जिसमें अपने जीवन के खास क्षणों, किसी समय विशेष में मन के अंदर कौंध जाने वाले विचारों, यादगार मुलाकातों और बहस मुबाहिसों को हम दर्ज कर लेते हैं। अपनी कई तरह की स्मृतियों को हम कैमरे की मदद से भी रिकॉर्ड करते हैं, पर खुद अपना पाठ तैयार करना और जो कुछ घटित हुआ उसकी कहानी कहना एक ऐसा तरीका है जो हमें आने वाले दिनों में उन लम्हों को दोबारा जीने का मौका देता है। आज की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में ये तरीका सचमुच नायाब है। ज़िंदगी की तेज़ रफ्तार में इस बात की आशंका हमेशा बनी रहती है कि सतही और फौरी किस्म की चिंताओं के अनवरत हमलों के बीच गहरे आशय वाली घटनाओं और वैचारिक उत्तेजनाओं को हम भूल जाएँ। डायरी हमें भूलने से बचाती है। यात्राओं के दौरान डायरी लिखना तो बहुत ही उपयोगी साबित होता है।
एक लंबे सफ़र का वृतांत अगर आप सफ़र से लौटकर लिखना चाहें तो शायद पूरे अनुभव का दो तिहाई हिस्सा ही बच बचाकर शब्दों में उतर पाएगा। लेकिन अगर आपने सफ़र के दरमियान प्रतिदिन अपनी डायरी लिखी है तो अपने तजुर्बे को लगभग मुकम्मल तौर पर दोहरा पाना आपके लिए संभव होगा। डायरी लिखना अपने साथ एक अच्छी दोस्ती कायम करने का बेहतरीन ज़रिया है। अगर आप भी खुद अपने साथ अच्छी दोस्ती गांठना चाहते हैं तो इन ख़ास ख़ास बातों को ध्यान में रखें। पॉइंट एक, डायरी या तो किसी नोटबुक या पुराने साल की डायरी में लिखी जानी चाहिए। पुराने साल की डायरी में पहले की पड़ी हुई तिथियों की जगह अपने हाथ से तिथि डालें। ये सुझाव इसलिए दिया जा रहा है कि आप कहीं मौजूदा साल की डायरी में तिथियों के अनुसार बने हुए सीमित स्थान से अपने को बंधा हुआ न महसूस करें। ऐसा भी हो सकता है कि हम किसी दिन दो तीन पंक्तियाँ ही लिखना चाहें और किसी दिन हमारी बात पाँच पन्नों में पूरी हो। कहा भी गया है सभी दिन एक समान नहीं होते। ऐसे में डायरी का किसी निश्चित तिथि के साथ दिया गया सीमित स्थान हमारे लिए बंधन बन जाएगा। इसीलिए नोटबुक या पुराने साल की डायरी अधिक उपयोगी साबित हो सकती है। उसमें अपनी सुविधा के अनुसार तिथियाँ डाली जा सकती हैं और स्थान का उपयोग किया जा सकता है। पॉइंट दो, लेखन करते हुए आप स्वयं तय करें कि आप क्या सोचते हैं और खुद को क्या कहना चाहते हैं। ये तय करते हुए आपको यथासंभव सभी तरह के बाहरी दबावों से मुक्त होना चाहिए। अपनी दिन भर की घटनाओं, मुलाकातों, ख्यालातों इत्यादि में कौन-कौन सी आपको दर्ज करने लायक लगती है, किन्हें आप किन-किन वजहों से भविष्य में भी याद करना चाहेंगे, ये विचार कर लेने के बाद ही उन्हें शब्दबद्ध करने की ओर बढ़ें। पृष्ठ संख्या 132। पॉइंट तीन, डायरी बिल्कुल निजी वस्तु है और ये मानकर ही उसे लिखा जाना चाहिए कि वो किसी और के द्वारा पढ़ी नहीं जाएगी। अगर आप किसी और को पढ़वाने की बात सोचकर डायरी लिखते हैं तो उसका आपकी लेखन शैली, विषय वस्तु के चयन और बातों के बेबाकपन पर पूरा असर पड़ेगा। इसलिए ये मानते हुए डायरी लिखें कि उसका पाठक आपके अलावा कोई और नहीं है। पॉइंट चार, ये कतई ज़रूरी नहीं कि डायरी परिष्कृत और मानक भाषा शैली में लिखी जाए। परिष्कार और मानकता का दबाव कथ्य के स्तर पर कई तरह के समझौतों के लिए आपको बाध्य कर सकता है। डायरी लेखन में इस समझौता परस्ती के लिए कोई जगह नहीं है।
डायरी का डायरीपन इसी में है कि आप जो कुछ दर्ज करना चाहते हैं और जिस तरीके से दर्ज करना चाहते हैं, करें। इस सिलसिले में भाषाई शुद्धता कितनी बरकरार रहती है और शैली सौंदर्य कितना सध पाता है, इसकी चिंता न करें। आपके अंदर के स्वाभाविक वेग से शैली जो रूप ग्रहण करती है, वही डायरी की उचित शैली है। पॉइंट पाँच। आखिरी पर बहुत अहम बात यह कि डायरी नितांत निजी स्तर की घटनाओं और भावनाओं का लेखा जोखा होने के साथ साथ आपके मन के आईने में आपके दौर का अक्स भी है। आप अपने जिन अनुभवों को वहाँ दर्ज करते हैं, उनमें आपकी नज़र से देखा परखा गया समकालीन इतिहास किसी न किसी मात्रा में मौजूद रहता है। डायरी लिखते हुए अगर ये बात हमारे जहन में रहे तो अपने काम के महत्व को लेकर हम अधिक आश्वस्त हो सकते हैं। तो आइए इन बातों को मद्देनज़र रखते हुए हम अपने रोज़ के कामों के बीच थोड़ा सा समय डायरी लिखने के लिए, यानी खुद को अपना हालचाल बताने के लिए सुरक्षित करें। पाठ से संवाद। निम्नलिखित में से तीन अवसरों की डायरी लिखिए। क, आज आपने पहली बार नाटक में भाग लिया। ख, प्रिय मित्र से झगड़ा हो गया। ग, परीक्षा में आपको सर्वोत्तम अंक मिले हैं। घ, परीक्षा में आप अनुत्तीर्ण हो गए हैं। अंग, सड़क पर रोता हुआ दस वर्षीय बच्चा मिला। च, कोई ऐसा दिन जिसकी आप डायरी लिखना चाहते हैं। पृष्ठ संख्या 133 दो, नीचे दिए गए कथन के सामने सही या गलत चिन्ह लगाते हुए कारण भी दें। क, डायरी नितांत वैयक्तिक रचना है। ख, डायरी स्वलेखन है, इसलिए उसमें किसी घटना का एक ही पक्ष उजागर होता है। ग, डायरी निजी अनुभूतियों के साथ साथ सामाजिक आर्थिक परिप्रेक्ष्य का भी ब्यौरा प्रस्तुत करता है। घ, डायरी अंतरंग साक्षात्कार है। अंग, डायरी हमारी सबसे अच्छी दोस्त है।